अस्सलामुअलैकुम, welcome to star poetry centre और साइंस एट्थ क्लास एनपीएफ के साथ मैं आपके सामने हाजिर हूँ और हम पढ़ रहे हैं flow of energy in an ecosystem. ठीक है, ये वाला पेज से हमने स्टार्ट लेना था। इससे पहले मैंने दो तीन लेक्चर आपके डाले हैं बेटा, तो वो आप लोग देख लेना। अब हम इसको स्टार्ट करते हैं। An ecological system formed by the interaction of living organism and the non-living environment is called ecosystem. कोई भी माहौल बनता है ताल्लुक से, इंटरेक्शन मैंने आपको बताया था ताल्लुक को कहते हैं। लिविंग ऑर्गेनिजम्स यानी कि ज़िंदा चीज़ों के and non living organism environment is called, जो इन्वायरमेंट फॉर्म होता है वो क्या कहलाता है, इकोसिस्टम कहलाता है। यानी जानदार और गैर जानदार चीज़ें जो नॉन लिविंग चीज़ें होती हैं उनके ताल्लुक से जो माहौल बनता है वो इकोसिस्टम कहलाता है। The living organisms in an ecosystems are called producers, consumers and decomposers. ठीक है, ये तीन किस्में हैं लिविंग ऑर्गेनिजम्स की। इनमें सबसे पहले प्रोड्यूसर्स हैं। Producers have the ability to use light energy to produce food during photosynthesis. और आप चूँकि मेरे बताने से ही समझ गए होंगे कि ये कौन होते हैं प्रोड्यूसर्स, पौधों को कहते हैं, प्लांट्स होते हैं प्रोड्यूसर्स, क्योंकि ये ही फोटोसिंथेसिस के अमल के ज़रिए सूरज की रोशनी में अपनी खुराक तैयार करते हैं। Plants are algae are producers of ecosystem. ठीक है, प्लांट्स एंड एल्जी, तो ये क्या होते हैं, प्रोड्यूसर होते हैं इकोसिस्टम में। कंज्यूमर कौन होते हैं? Consumers are those who which obtain energy by feeding on other organism. All animals are consumers. तमाम जानवर जो होते हैं ना वो कंज्यूमर, जैसे प्रोड्यूसर पौधे कहलाते हैं तो जानवर कंज्यूमर कहलाते हैं। Herbivores are primary consumers. Herbivores वो होते हैं जो हर्ब्स खाते हैं, यानी कि जड़ी बूटियाँ, छोटे छोटे पौधे, पत्ते वगैरह खाते हैं, तो ये कंज्यूमर्स कहलाते हैं। As a feed on green plants, क्योंकि वो ग्रीन प्लांट्स पे गुजारा करते हैं। Secondary and tertiary consumers feed on other animals, so are other animals so are carnivore. Carnivores कहते हैं जो कि गोश्त के गोश्त खोर होते हैं, गोश्त पे गुजारा करते हैं, यानी गोश्त खाने लग जाते हैं, यानी बड़े जानवर। Decomposers obtain energy by breaking down dead organisms and excretory products. ठीक है, fungi and bacteria are examples of decomposers. तो ये फंजाई और बैक्टीरिया जो होते हैं ना, यानी कि वो जो दूसरों के ऊपर डिपेंड करते हैं, dead organisms, breaking down dead organisms, यानी मुर्दा अजसाम जो हैं ये इनके इन, इनको खा के अपनी खुराक पूरी करते हैं।
The feeding relationship between organisms can be represented in a food change chain. तो एक फूड चेन में इसको आप प्रेजेंट कर सकते हैं। Food chain is a series of organisms through which energy is transferred in form of food. Food chain जो है उसमें आप बड़े अच्छे तरीके से ये समझ जाते हैं कि एनर्जी किस तरह एक चीज़ से दूसरे में ट्रांसफ़र होती है। जैसे कि सबसे पहले आप देखिए ना कि पौधे होते हैं तो पौधे प्रोड्यूसर होते हैं, प्रोड्यूसर से कंज्यूमर लेता है, कंज्यूमर से प्राइमरी कंज्यूमर लेते हैं और फिर सेकेंडरी कंज्यूमर लेते हैं और फिर टेरिटरी कंज्यूमर जो हैं वो इसको इस्तेमाल करते हैं। इनकी एग्जांपल इस पेज में ही लास्ट में आप देख रहे होंगे कि सबसे पहले प्रोड्यूसर प्लांट होते हैं, फिर जो आपके प्राइमरी कंज्यूमर यानी सबसे पहले जो जानवर जो कि पौधे खाते हैं उनमें माउस की एग्जांपल ये दे रही हैं। फिर स्नेक है सेकेंडरी कंज्यूमर में, स्नेक जो है वो इन जानवरों को खाता है जो कि पहले से पौधे खाते हैं, इन छोटे मोटे जानवरों को। फिर आगे आपका आ जाता है कि आउल जो होता है ये टेरिटरी कंज्यूमर है, यानी कि आउल जो है वो इन वाले यानी कि जैसे स्नेक या इस टाइप की चीज़ें जो होती हैं इनको खाता है। ये सब एक दूसरे की खुराक का ज़रिया बनती है और इस तरह इनकी फूड चेन बन जाती है। ये नेक्स्ट पेज पे आप आएंगे और आप देखेंगे थर्टीन पेज पे आपको नज़र आएगा ये पूरा एक चार्ट बना हुआ है जिसमें ये है आउल बना हुआ है दरमियान में और आप देखेंगे कि माउस है। माउस कहाँ है? ग्रासेस, माउस ग्रास खा रहा है, ग्रास माउस को फॉक्स खा सकता है, ठीक है। इसी तरह से रैबिट है, रैबिट इधर से घास खा रहा है, रैबिट को आगे से फॉक्स खा सकता है, ये उसकी खुराक बन सकता है, ठीक है। फिर स्नेक जो है वो फ्रॉग खा जो है वो उसको खा सकता है, आगे से स्नेक जो है वो किसी हॉक की खुराक बन सकता है, ठीक है। इधर से आप देखें कि ग्रास को ग्रास होपर खा रहा है, ठीक है। ग्रास होपर जो है वो एक फ्रॉग की खुराक बन सकता है, आगे से फ्रॉग आउल की खुराक बन सकता है। ये सब फूड चेन पूरी मुकम्मल इसी हिसाब से है और ये आप ज़रूर इसको बना के बेटा ज़रूर फूड वेब को आपने ट्राई करना है। अब इसमें नीचे कुछ बातें लिखी हुई हैं। A lot of energy is lost to the environment as food is transferred from one level to the other to the next in a food chain. Energy may be lost to the environment as heat during respiration at each level. जैसे कि हीट होती है वो रेस्पिरेशन के दौरान पे हर लेवल पे मुख्तलिफ होती है। In the form of Uneaten body parts of animals, जो अध खाए या ना खाए जिस्म के हिस्से जानवरों के होते हैं। Through food material which remains undigested, वो फूड मटेरियल जो कि हज़म नहीं हो पाता है। And through waste products excreted by consumers, for example urea. ठीक है, इस पैराग्राफ में बेटा ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि बहुत सारी फूड एनर्जी जो होती है, मुकम्मल फूड एक से दूसरे को नहीं पहुंच रहा होता। इसमें से बहुत सा फूड ऐसा होता है जैसे कि वो कह रहे हैं कि जो हज़म नहीं हो पाता है, ठीक है, यानी कि वो जानवर ठीक से पूरा हज़म नहीं कर पाता, तो ज़ाहिर है पूरी एनर्जी दूसरी अजसाम को तो नहीं पहुंचेगी जो उसको खा रहे हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर रैबिट ने कोई ग्रास वगैरह खाई है या कोई पौधा खाया है तो उसकी वो मुकम्मल अगर उसने हज़म नहीं किया तो उसको जो जानवर आगे से खा रहा है उसमें मुकम्मल एनर्जी नहीं पहुंचेगी। तो ये इस पूरी पैराग्राफ का मतलब ये है कि जैसे through waste products excreted by consumers, ठीक है, वो वेस्ट प्रोडक्ट्स जो कि कंज्यूमर के ज़रिए ज़ाया हो जाती हैं, ठीक ठीक है, फूड मटेरियल मैंने आपको बताया जो हज़म ही नहीं होता, in form of uneaten body parts of animals. अब एक जानवर दूसरे जानवर को खा रहा है, वो उसका मुकम्मल हिस्सा नहीं खाता, वो उसकी हड्डियाँ वगैरह या कोई चीज़ छोड़ देता है, तो नहीं उसने मुकम्मल तौर पे उसको खा सका या खाया, तो वो उसके गलते सड़ते रहते हैं अज्जा, तो वो उस जो जिसने खाया था उसके जिस्म में तो नहीं ताकत दी ना उन्होंने मुकम्मल तौर पे, ठीक है। यानी कि जो फूड की इस एनर्जी है या ताकत है वो दूसरे अजसाम में ये ज़रूरी नहीं है कि मुकम्मल तौर पर ही पहुँचे, ठीक है, वो उतना ही हज़म करता है जितनी उसकी आगे से ताकत होती है या जितना वो खाता है लेता है उससे। ये सारी बात का मतलब था। और अब हम नेक्स्ट पेज पे आ जाएंगे। यहाँ पे आपको मिल रहा है एक और आपको ट्रायंगल सा मिल रहा है बना हुआ एनर्जी का। इसमें टेरिटरी कंज्यूमर है, सेकेंडरी कंज्यूमर कंज्यूमर है, प्राइमरी कंज्यूमर है और प्रोड्यूसर्स हैं, और लास्ट में आप देख रहे होंगे एनर्जी बनी हुई है। More and more energy is lost, खो जाती है as we go down a food chain. जूँ जूँ बहुत सारी ताकत हमारी इस तरह से ज़ाया हो जाती है जब हम फूड चेन के लास्ट हिस्से में चले जाते हैं, यानी उलट चले अगर ये तो। The total energy is highest at the produ इससे मुराद ये है कि पौधे जो है ना वो प्रोड्यूसर्स होते हैं तो उनके लेवल पे ना, प्रोड्यूसर लेवल पे एनर्जी बहुत ज़्यादा हाई होती है, लेकिन जूँ जूँ ये आगे जाता है ना टेरिटरी कंज्यूमर्स तक, लास्ट लेवल तक जब ये पिरामिड पहुंचते हैं ना, ये फूड पिरामिड है जो अब मैं आपको बता रही हूँ, तो ये फिगर है वन पॉइंट वन सिक्स या वन पॉइंट सिक्सटीन आप इसको कह सकते हैं। तो इसमें ख़ास तौर पर ये चीज़ बताई गई है कि एनर्जी का लेवल आहिस्ता आहिस्ता कम हो जाता है। This is called pyramid of energy. A pyramid of energy is always broad at the Vast and narrow towards the top. यानी कि शुरू में बहुत ज़्यादा चौड़ा होता है और ऊपर जाते जाते ये तंग हो जाता है। ये आप देख भी रहे होंगे, पिरामिड की शेप भी ऐसी होती है, इसीलिए इसको इस शेप में दिया गया है कि आपको ये सही से समझ आ जाए कि एनर्जी का लेवल शुरू में बहुत हाई होता है और आहिस्ता आहिस्ता बतदरीज वो कम होता चला जाता है। तो changes in an ecosystem and its and its effects, changes in water supply. ये मैं आपको बता दूं बेटा कि पढ़ने से पहले कि ये वाटर सप्लाई से मुराद इनकी ये है कि हमारा जो पानी के ज़राए हैं ना, वो जंगलात हैं, गीली ज़मीनें हैं, फिर ग्रासी लैंड्स हैं। तो इस सारे में वो ये बात बता रहे हैं कि आपके पानी के ज़राए कौन से हैं और पानी के बग़ैर ज़िंदगी मुमकिन नहीं है। लेकिन फिर वो ये कह रहे हैं कि फ्लड्स, और यहाँ पे एक लफ्ज़ है आपका आ रहा है फ्लड्स के साथ साथ ड्रॉट। ड्रॉट होता है खुश्क साली को कहते हैं, यानी कहत को। ये जो है ना, ये ज़मीन के और माहौल के पानी के इस्तेमाल को डिस्टर्ब करते रहते हैं। फिर human impact on ecosystem has disturbed natural water cycles. Natural water cycle जो होती है ना, कुदरती ज़रिया अल्लाह ताला ने जो पानी के की फ्राहमी का लोगों के लिए बनाया है, वो डिस्टर्ब हो जाता है इंसानों की आदतों की वजह से। ज़ाहिर सी बात है, हम लोगों में से बहुत से लोग बेदरेग पानी इस्तेमाल करते हैं, पानी ज़ाया बहुत सी जगहों पर होता है। ह्यूमन हैबिट्स जो हैं वो इसको इस पर असर करती हैं, ठीक है। The justifies use of water and treatment of sewage water. गंदे पानी को साफ़ करने के जो अमल होते हैं ना, उससे और पानी का प्रॉपर जो है वो सेव करने का जो निज़ाम है ना सारा, उसकी वजह से इसमें बेहतरी आ सकती है। इस सारे पैराग्राफ में यही बात थी, ठीक है। ये introduction of new population next आपका आ गया। तो न्यू पॉपुलेशन यानी नई आबादी का तारुफ। Living organisms are adapted to their environment. Introduced species are new organisms brought into an ecological environment, ठीक है। If introduced species cannot adapt it to new environment, it will not survive. However, if that new species find a way to survive, it affects all. With the passage of time, ecosystem will reach to a new equilibrium. अच्छा, इस सारे पैराग्राफ में ये बात बताने की कोशिश की जा रही है कि जो न्यू नई आबादी यानी किसी नए जानवर को अगर किसी माहौल में यानी जैसे जंगल के ही किसी हिस्से में लाकर आबाद कराने की कोशिश की जाए या किसी भी जानवरों के बीच में छोड़ा जाए, तो या तो वो नया आने वाला जो है वो नहीं सरवाइव कर पाएगा, वो मर जाएगा या ख़त्म हो जाएगा, और अगर उसने आदी बना लिया अपने आप को उस माहौल का और उस माहौल में वो रहने लग गया, जैसे कि शेर की आप मिसाल ले लें कि शेर जो होता है वो जानवरों को खाता है, खुराक है उसकी, ठीक है? तो अगर वो उस माहौल का आदी हो गया और उसने उसमें ज़रा थोड़ा सा उठना बैठना शुरू कर दिया माहौल में, अडॉप्ट कर लिया, उसे पसंद आ गया वो माहौल, तो फिर वो क्या करेगा, अपने इर्द गिर्द की स्पीशीज़ को नुकसान पहुंचाएगा, ठीक है? यानी कि वो मुकाबला करना सीख जाते हैं, ठीक है? तो वो क्या होगा, उससे बहुत सी अमवात होंगी, इसमें यही कहा जा रहा है। और लास्ट लाइन है कि एंड the यहाँ पे आपकी है it may result in death of one or more native species with the passage of time ecosystem will reach to a new equilibrium. और इक्विलिब्रियम कहते हैं तवाज़न को। तो फिर क्या होगा कि आपका वो जो माहौल है ना, वो एक कुछ अरसे के बाद नतीजे के तौर पर एक नए तरीके से उसकी पैमाइश होगी और वो उसका तवाज़न नए तरीके से बनाए बनेगा। तो जो भी एग्जिस्ट कर सके भाई उस माहौल में अपने आप को बचा सके। तो ये इस सारे का मतलब था। यहाँ पे हमारा आज का टॉपिक मैं ख़त्म करूँगी eight class Nbfunit science का, और इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट इसके।